दोस्तों क्या आप भी गूगल पे यूज करते हैं और गूगल पे के अंदर आपको कुछ इस तरीके से रिवॉर्ड मिला हुआ है जिसमें आपको बताया जाता है कि आपको दस रुपये से लेकर हंड्रेड रुपये का कैशबैक मिलेगा। तो आखिरकार गूगल पे के अंदर कैशबैक कैसे लेंगे, गूगल पे के अंदर अगर आपको ये ऑफर मिला हुआ है तो इसे आप कैसे यूज करेंगे, कैसे आपको कैशबैक मिलेगा, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इसके अंदर आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर बहुत सारा कैशबैक मिलता रहता है, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। टोटल हमें कितना मिल चुका है वो भी आप देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो को ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार गूगल पे के अंदर अगर आपके पास ये ऑफर आपको मिला हुआ है या आपको ये रिवॉर्ड मिला हुआ है तो इसे आप कैसे redeem करेंगे, कैसे आपको इसमें कैशबैक मिलेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको गूगल पे को अपने ओपन कर लेना है। तो चलो हम यहाँ से गूगल पे को ओपन करेंगे। इस तरीके से आपका गूगल पे ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर सबसे नीचे आना होगा, यहाँ पर मिलेगा रिवॉर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आपका ये रिवॉर्ड शो हो जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने देखने को मिलेगा, यहाँ पर मिल जाएगा दस रुपये से लेकर सौ रुपये, one any transaction of minimum सौ रुपये। यानी कि यहाँ पर आपको बताया जाता है कि मिनिमम सौ रुपये का आपको, यानी कि कम से कम सौ रुपये का कोई भी आपको ट्रांजैक्शन करना होगा। कोई भी का मतलब है जैसे आप सौ रुपये से थोड़ा ऊपर यानी कि सौ रुपये से प्लस का आप रिचार्ज कर दीजिए, या आप सौ रुपये से ज़्यादा कहीं पर ट्रांसफ़र कर दीजिए, या आप सौ रुपये से ज़्यादा का बिजली बिल जमा कर दीजिए। तो आपको यहाँ पर मिनिमम यहाँ बताया जाता है मिनिमम सौ रुपये, यानी कि सौ रुपये का आपको ट्रांजैक्शन करना है ऑन एनी, यानी कि कहीं पर भी गूगल पे से। तो आपको यहाँ पर दस रुपये से लेकर सौ रुपये का कैशबैक मिल जाएगा, यानी कि रिवॉर्ड मिल जाएगा। अब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन बताई जाती है। जैसा कि सबसे पहले आपको एक्सपायरी बताया जाता है कि आखिरकार ये जो आपका रिवॉर्ड मिला हुआ है ये आपका एक्सपायर कब होगा। तो यहाँ पर बताया जा रहा है एक्सपायर जनवरी सेवन, यानी कि सेवन जनवरी को ये हमारा एक्सपायर हो जाएगा। अभी हमारे पास बहुत सारे दिन बचे हुए हैं क्योंकि आज उनतीस दिसंबर है, लगभग हमारे पास आठ या नौ दिन अभी बाकी हुए हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर बताया जाता है इस ऑफर को कितने लोगों ने लाइक किया है, यानी कि इस ऑफर को कितने लोगों ने पसंद किया है, कितने लोगों ने इसे रिवॉर्ड रिसीव किया है। तो यहाँ पर आपको वो सारे लोग पता चल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर डिटेल्स आपको दी जाती है, इस डिटेल्स को बस आपको ध्यान से पढ़ना होगा। जैसे कि आपको सबसे पहले बताया जाता है cashback when you make any transaction on Google Pay, यानी कि गूगल पे से कोई भी आप ट्रांजैक्शन करिए और यहाँ पर आपको दस रुपये से लेकर सौ रुपये तक का कैशबैक मिल जाएगा। अब यहाँ पर बताया जाता है कि आपको the payment amount should be more than और equal to hundred to valid the offer, यानी कि इसमें बताया जाता है कि अगर आप कोई भी यहाँ पर ट्रांजैक्शन करेंगे तो वो आपका हंड्रेड रुपये से प्लस का होना चाहिए। अगर आपका हंड्रेड रुपये से नीचे का हुआ तो उस पर ये ऑफर वैलिडेट नहीं होगा।
उसके बाद आपको यहाँ पर भी बताया जाता है कि मिनिमम हंड्रेड स्पेंड, यानी कि हंड्रेड आपको कम से कम तो हंड्रेड आपको कहीं पर भी कुछ भी करना होगा, ट्रांसफ़र करना या कुछ भी आप करें तो यहाँ पर आपको हंड्रेड रुपये तो करना ही होगा। और उसके बाद बताया जाता है only valid for payment mode with Google Pay, यानी कि गूगल पे से जब आप पेमेंट करेंगे तभी आपका ये ऑफर वैलिडेट होगा। उसके बाद मिल जाता है वैलिड वंस पर यूजर, यानी कि एक यूजर को सिर्फ एक बार ये ऑफर मिला है और बार बार ये ऑफर नहीं मिलेगा, यानी कि इस ऑफर का सिर्फ एक बार लाभ उठा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बताया जाता है you can earn a maximum of one reward during the the offer period, यानी कि इस ऑफर के पीरियड में सिर्फ एक रिवॉर्ड आपको मिलेगा, वो आपको दस रुपये से लेकर हंड्रेड रुपये तक का हो सकता है। उसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको बताया जाता है the selected voucher expire, यानी कि आपको एक्सपायर भी दिखाया जाता है कि आपका ये वाउचर इस तारीख को एक्सपायर हो जाएगा। इस तारीख के अगर बात आप ये ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपको कोई भी रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। अब चलते हैं, अब चलते हैं, आपको यहाँ पर पे पर क्लिक करना है। जैसे आप पे पर क्लिक करेंगे, अब आप किसी को भी पैसे भेज सकते हैं या मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं या बिजली का बिल जमा कर सकते हैं। तो चलो हम यहाँ से पैसे भेजना चाहते हैं तो हम यहाँ से इस तरीके से उसका अकाउंट डाल देंगे। इस तरीके से मैंने उसका अकाउंट डाल दिया है। उसके बाद पे पर क्लिक करेंगे। हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हम यहाँ पर पैसे भेज देते हैं एक सौ उनचास रुपये। एक सौ उनचास रुपये हम ट्रांसफ़र कर देंगे। तो हम इस एरो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना बैंक अकाउंट आपको चूज करना है, ना है पे पर क्लिक करना है। आपके सामने यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको अपना यूपीआई पिन आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ से आपको राइट करना होगा। जैसे आप यहाँ से राइट करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। आपका पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। हमारे पास एक मैसेज आ चुका है न्यू रिवॉर्ड अर्न, यानी कि आपने एक रिवॉर्ड अर्न किया है। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं, देखते हैं कि आखिरकार हमें रिवॉर्ड में क्या मिला हुआ है। तो बैक आ जाएंगे और बैक आ जाएंगे, फिर से आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद फिर आपको यहाँ पर अपने इस रिवॉर्ड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, देखते हैं कि अभी हमारे पास आ चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आ चुका है, ये रिवॉर्ड है और एक ये स्क्रैच कार्ड आया हुआ है। तो हम इस रिवॉर्ड पर क्लिक करेंगे और ये हमको इस वाले ऑफर से मिला हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस वाले ऑफर से आपने ये रिवॉर्ड अर्न किया है। तो चलो हम इसे स्क्रैच करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें दस रुपये का कैशबैक मिल चुका है, आपको लाइव मैंने दिखा दिया। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं तो हमें इस वाले रिवॉर्ड से इसमें हमें दस रुपये का कैशबैक मिल चुका है। तो इस तरीके से आप, आप इस ऑफर का यूज कर सकते हैं। कहीं पर भी आप पेमेंट को ट्रांसफ़र करिए, बस आपका सौ रुपये से ज़्यादा का होना चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।